नमस्कार साथियों, हम हैं मोहन परिहार चैनल पर मोहन परिहार के साथ, और हम आज बात करेंगे, कल जो वीडियो डाला उर्वरक तो बहुत सारे की भ्रांति है, तो उसके बारे में बात करेंगे कि डोज कितना दे, तो कौन से लीटर। तो मैं 15 लीटर की बात करता हूं, तो मैं जो बात करता हूं 15 लीटर में जो बात करता हूँ वही डोज माने आप 15 लीटर की टंकी मानता हूँ मैं, क्योंकि मेरे पास 15 लीटर की है, तो 15 लीटर की आप माने तो उसी हिसाब से डोज बताऊँगा हमेशा। और ये घुलनशील उर्वरकों को क्या है कि जो वाटर साल्यूबल का एक सेंटेंस किसी की कैसे करेंगे हम ड्रिप में, ये तो बता दिया। वो तो ड्रिप के खाद तो ये हमको डालना ही पड़ेंगे, महंगे पड़ते हैं तो ड्रिप के खाद तो क्या सभी सेपरेट सेपरेट मिलते हैं आपको, सल्फर सेपरेट मिल जाता है, ठीक है। कैल्शियम आपको चूना मिलता ही है, बिना पूजा को आता है, उसको कैल्शियम नहीं खरीदना है वो। और उसकी मल्चिंग और उसका एक वो है यार, मतलब कि थोड़ा फंडा है, तो वो बड़ा गड़बड़ है। तो क्या ये शुरुआत हुई थी वहाँ से और उसका फ़ायदा उठा लिया गया और आपको बनाते चले गए। क्या है कि मल्चिंग वाले किसान को देखा तो उसका स्टैंडर्ड थोड़ा ज़्यादा था, तो उसका उत्पादन ज़्यादा था, और उसने क्या चलाया, इसे फर्टिलाइज़र चलाए जो विदेशों से आयातित थे, उसको वाटर साल्यूबल का एक सेंटेंस दिया गया। एक सेंटेंस पकड़ में आ गया कंपनियों के कि वाटर साल्यूबल, ठीक है। तो ये वाटर साल्यूबल जो इंग्लिश जानते समझ गए होंगे, ठीक है। वाटर मतलब पानी, सॉल्यूबल मतलब घुलनशील। अब कहीं दूध में घोल के तो खाद नहीं देते, मैंने तो नहीं देखा है, ठीक है। कहीं मैंने एस्टर, ईथर और इनमें भी घोल के देखते हुए नहीं देखा, और अल्कोहल में घोल के देते हुए भी नहीं देखा, और न एसिड में घोल के देते हुए देखा है। और शायद मैंने तो नहीं देखा मेरी लाइफ में कहीं ऐसे तो हो तो मुझे मालूम नहीं, आप कमेंट्स में बताइए कि इस तरह से घोल के ना फिर खाद का स्प्रे करते हैं या खाद को पानी में देते हैं। मेरे नॉलेज में नहीं हो सके तो मुझे नहीं मालूम, पर जितना नॉलेज है मेरा पुराना नॉलेज है, तो हो सकता है कि न्यू हो कि भाई दूध में घोल के कोई खाद देने की अब कुछ घुलनशीलता आ गई या किसी साइंटिस्ट ने बताया, मुझे नहीं ज्ञान है। तो दूध वो इनमें घोल के तो नहीं देता, तो घुलेगा तो पानी में, और मिट्टी में भी नहीं घुलता, ये भी मेरे को मालूम है कि मिट्टी में अगर खाद पटक दो तो वैसे ही पड़ा रहता है। तो वाटर सॉल्यूबल का एक फंडा शुरू उन पर लिख दिया, वाटर सॉल्यूबल मतलब ये स्प्रे करेंगे तो वाटर में सॉल्यूबल होगा, तो ये डालोगे तो ही घुलेगा, ये डालोगे तो घुलेगा। डीएपी कभी घोलोगे ना, कभी वाटर में नहीं घुलता, वो दूध में घुलता है ना क्या किस में घुलता है, ऐसे कहने का अर्थ ये होता है, ठीक है। मतलब समझाने का अर्थ ये होता है कि वो तेल में घुलेगा या दूध में घुलेगा या वसा में घुलेगा, तो डीएपी भी वही पानी में घुलता है।
DAP भी पानी में ही घुलता है। और जितने यहाँ तक नॉलेज है कि सारे ऐसी चीज़ें बनाई गई, कुछ है अल्कोहल में, जैसे जिब्रेलिक तो घुलनशीलता उसमें है, और ऐसे बहुत सारे तो नहीं मेरे को मालूम कोई ईथर और इनमें हो घुलनशीलता। ऑलरेडी वो बोतलों में पैक करके वैसे दे देते हैं और बाद में पानी के साथ वो ये सब बन जाता है, वो दवाइयाँ बनती है वैसे। पर ऐसे खाद के मामले में ऐसे कुछ नहीं है। तो वाटर मल्चिंग में क्या है, उनका प्रोडक्शन ज़्यादा, उनको देख देख के जो दूसरी खेती वाले वो भी करने लगे कि इससे ही उत्पादन बढ़ता होगा, इससे नहीं बढ़ता साहब। मल्चिंग और इसका प्रोसेस अलग है। ड्रिप आपके पास भी है, आपका भी बेड है, उसने एक ने बेड पे मल्चिंग लगाई है, तो उत्पादन उसका कहाँ से बढ़ता है, उस गणित को समझ लीजिए आप। सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है वीड्स। वीड्स मतलब चारा, जो बुगदा होता है, बुगदा चारा जो बोलते हैं आप, उससे 45% तक नुकसान होता है फसल को। तो मल्चिंग लगी है तो शुरुआती दौर से ही उसमें वीड्स जर्मिनेट नहीं होते और उसको शुरुआती ग्रोथ बहुत अच्छी मिल जाती है। और एक बार जब पत्तियों का क्षेत्रफल फैला कि वो भोजन ज़्यादा बनाती है, उसके बाद पानी की उपलब्धता उसको बहुत ज़्यादा समय रहती है। और जहाँ छेद रहता है, अगर कूड़ा करकट उस बेड में है, ऑर्गेनिक मैटर तो रहता ही गोबर खाद, तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है। जैसे हमको ऑक्सीजन अच्छी लगती है, वैसे जितनी ज़्यादा ऑक्सीजन होगी, जैसे कि साधु संतों को देखा होगा बरगद के पीपल के पेड़ के नीचे रहते हैं, क्यों रहते हैं? वो सबसे गुड क्लाइमेट है जीवन के लिए। तो इसी प्रकार वो अगर कार्बन डाइऑक्साइड उस छेद से निकलती है तो उनका जीवन मतलब बहुत स्ट्रांग हो जाता है उस पौधे का, क्योंकि सारी कार्बन जितनी निकलेगी वहीं से स्टोमेटा के आजू बाजू से ही निकल के उस बाहर जाएगी, जितनी भी कार्बन मैक्सिमम कार्बन वहाँ से निकल के नहीं जाएगी, तो उससे हो जाता है। इंसेक्ट हो गया, और तीसरा इंसेक्ट से भी बचाव होता है, ठीक है, 25% वो। तो इस प्रकार से। और वहाँ टेम्परेचर रहता है तो शुरुआती दौर में वहाँ डिसीज वो नहीं कर पाती, स्पोर्ट्स वहाँ जर्मिनेट जब छोटी पत्तियाँ रहती हो नहीं पाती। तो ऐसे कुछ फ़ायदे हैं उनसे। पानी का अवेलेबिलिटी वो मृत साइल हो जाती है। अगर आपकी ज़मीन में अगर वीड्स नहीं होता है और जिसकी ज़मीन में नहीं होता है और मल्चिंग लगाई है, तो बिना मल्चिंग लगाए हुए वाले में ज़्यादा उत्पादन आ जाएगा, बाय the way बिना मल्चिंग लगाए, पर उसमें घास फूस नहीं होना चाहिए, ठीक है। कार्बन आपका अच्छा होना चाहिए, ह्यूमस और ये होना तो वो होना चाहिए। तो उसके लिए वो सॉल्यूबल, तो वो कुछ फार्म होते हैं खाद के, वो डाले जाते हैं। ऐसे नहीं है ये इम्पोर्टेड खाद डाल लोगे तो उस पर उत्पादन बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेड खाद आपने डाल लिया 200 रुपये 150 रुपये किलो का, जो हमारे यहाँ 20-22 रुपये या 10 रुपये किलो में मिल जाता है, वो 10 गुना आपने प्राइस दे के उसको डाल लिया, उससे नहीं वो उत्पादन बढ़ा। खाद का कोई रूप हम मल्चिंग वाले में चलाएंगे तो वो बढ़ जाएगा। बाकी आपकी ड्रिप्स है और ऐसे ही खेती है और उसमें बैक्टीरिया, कौन कौन से बैक्टीरिया में उसकी स्टडी करना पड़ेगी। एजेटोबैक्टर, नाइट्रोसोमास और नाइट्रोबैक्टर, ये सारे बैक्टीरिया हैं। राइजोबियम तो होता ही है, जो और आपका बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया हैं, तो वो खाद को उपलब्ध कराते हैं। तो वो जो खुली है जिसमें मल्चिंग नहीं डला हुआ है, उसमें ऑलरेडी वो बैक्टीरिया काम करते रहते हैं। तो खाद कोई सी भी डाल दीजिए, वो उस रूप में बना के उसको दे देंगे।
ठीक है। तो मल्चिंग वाली जो डाल रहे हैं कोई ज़रूरी नहीं वो सही रूप ही डाल रहे हैं, 12-61 ही डाल रहे हैं, ठीक है, फास्फोरस ही डाला, कौन सा फास्फेट फार्म डाला, कौन सा फार्म डाला और किस रूप में पौधा उपलब्ध होता है वही फार्म डाला है क्या, तो उत्पादन बढ़ेगा उसका मल्चिंग वाले, मतलब वही उत्पादक की पानी में घुला तत्काल पौधा अपटेक कर ले, ठीक है। पर हमको जो मल्चिंग जिसमें नहीं लगी उसमें कैसा भी खाद डाल सकते हो, ठीक है, ऊपर स्प्रे में कैसे भी डाल सकते हो, वहाँ बैक्टीरिया काम नहीं करते, ऑलरेडी स्टोमेटा काम करेंगे, ठीक है साथियों। तो वो घुलनशीलता के जो फार्मूला बताया था वो कर लें, और उसका जो परसेंटेज है डालने का तो आप दुकानदारों से पता कर लें, ठीक है। वैसे 0.8 से लगा के 1.1 तक ये फार्मूला लेग्यूमिनस में चले जाएगा, ठीक है। 1.1% उसका कैलकुलेशन करके वो आपको बता देगा दुकानदार, या वो फर्टिलाइज़र लाते हैं तो आपको बता देंगे। तो ये छोटी छोटी बातें हैं। तो मल्चिंग वालों की आप होड़ न करें, मल्चिंग वालों की होड़ उसी स्थिति में करें कि वो खाद दे रहे हैं, वो भी कोई वो नहीं है कि समझदार कि वही फार्म डाल रहे हों। यूरिया ऐसे ही चले जाता है, ठीक है। तो यूरिया उसमें वो देखना पड़ेगा मेरे को फार्म कौन कौन से उपलब्ध हैं होते हैं पौधे को मल्चिंग में, मल्चिंग की मैं बताऊंगा। पर ऐसे आप आपकी ड्रिप है तो बेड से आप ये यूरिया दे सकते हैं और पोटास देखते हैं, सफ़ेद पोटास आता है, ठीक है। और फास्फोरस के डीएपी को गला के ये थोड़ा सा गर्म कर ले तो उसमें एक आपका लिक्विड निकलेगा ह्यूमिक एसिड जैसा हल्का सा, मतलब काला काला सा ऊपर ऊपर का, तो वो आप चला दीजिए। जहाँ 1 किलो खाद दे रहे हो उसकी जगह 2 दे दीजिए, और आधा मटेरियल रह जाएगा नीचे का जो रॉ मटेरियल है उसको खाद के रूप में खेत में फेंक दीजिएगा, ठीक है। उसमें से एक सॉल्यूशन बन जाएगा वो आपका ब्लैक ही कलर का, तो वो आप उसमें ड्रिप पे चला दीजिए। तो आपको थोड़ी ख़रीदना मार्केट से, ये 10-12 रुपये, ये तो एक खेल है। वाटर साल्यूबल, वाटर साल्यूबल क्या, पानी में घुलनशील, पानी में घुलनशील तो क्या खाद पानी में नहीं घुलते क्या दूध में, वो तो आपको बता ही दिया, ठीक है ना। तो ऐसे ऐसे खेल चल रहे हैं, ठीक है। तो खरपतवार को आपको ध्यान देना है और ये सब चीज़ों को है कि ठंडा मतलब ये तो उससे एनर्जी आ जाएगी। आर्थिक KCl होता है साहब, आर्थिक KCl, जो ठंडा नहीं पीते ना वो काला पानी, उसमें आर्थिक KCl होता है। अगर आप, मैं कहूँ कि करीबन 10 ग्राम आप वो मूंगफली के दाने खा लो, उतनी एनर्जी नहीं होती। 10 ग्राम की वैल्यू 15 रुपये थोड़ी है साहब। और किसी को इस पर लेना हो कोका कोला, और इस पर तो हम 8 को देख के 15 रुपये वैल्यू नहीं होती, मेरे साथ लगा सकते हो, 20,000 रुपये दूंगा, 10 रोज़ मेरे साथ कर ले हो, वो पी ले, मैं उसका मतलब 5वां भाग खाऊंगा। जैसे 15 रुपये की किया तो 5वां आपका 3 से 3.5 रुपये में आपका फूड खाऊंगा एग्रीकल्चर का। और आप कोका कोला पी के मेरे साथ चल ले 10 रोज़, किसी को अगर विश्वास हो इस केमिस्ट्री पे, तो केमिस्ट्री तो कुल मिला के घुमा फिरा के लूटने का बाजार है, ठीक है। स्वाद टेस्ट और इसके चक्कर में, और कोई पौधों को स्वाद टेस्ट चक्कर थोड़ी चाहिए, उनको न्यूट्रिएंट भोजन चाहिए, वो नहीं हमारे जैसे नहीं है वो, उनका सेंस ऑफ ह्यूमर ऐसा नहीं है कि उनको बना बनाया मतलब दिखा आंखों से नहीं खाते वो, उनको ताकत चाहिए। वो ताकत इसी जो फार्म होता है वो ऑलरेडी पूरे क्लाइमेट में है। तो आप खाद ड्रिप अगर है तो ऐसे ही दें, और बिल्कुल पैसा ये इम्पोर्टेड के चक्कर में नहीं। वाटर साल्यूबल जो शब्द लिखा है ना, वो तो सरकारें और विधायक ने, सांसद ने, मंत्री ने क्या कर रहे हैं उसको लिखवाना, तो उन बोरियों पर लिखवाना चाहिए वाटर साल्यूबल, इसको फंडे को ख़त्म करना चाहिए।
ये भ्रम को तोड़ना था पर नहीं तोड़ा, अब बिक रहा है। अब ये वाटर साल्यूबल फाल्यूबल कुछ नहीं होता ना, किसी से पूछ लेना उसका अर्थ। इंग्लिश मेरे को थोड़ी बहुत जहाँ तक आती है उतना आपको बता दिया कि घुलनशील पानी में ना, पानी में ही सब घुलता है। डीएपी पानी में घुलता है ना, सुपर देते राकोड़िया वो भी पानी में ही घुलेगा, ठीक है। उसमें क्या मृत साइल होती है तो उसमें कुछ फार्म जाते हैं आपके मल्चिंग वाले में, बाकी कुछ नहीं है ना। स्प्रे में आप कर सकते हो, उसको भी कर सकते हो। 18-46 हमारे अच्छा फार्मूला यूज़ होता है निमाड़ में, और हर जगह अलग अलग है। कहीं 20-20 का फार्मूला अगर यूज़ हो रहा तो वहाँ पे 20-20 को स्प्रे कर सकते, कहीं 15-15 का हो रहा तो वहाँ 15-15। जिस एरिया में जो खाद चल रहा है ना उसका ही स्प्रे करें। मैं जो बता रहा हूँ इसमें नहीं, मैं तो इस एरिया में रहता हूँ तो मेरे को यहाँ मालूम है 18-46 के अच्छे रिजल्ट आते हैं, तो हो सकता है इसका फार्मूला यहाँ फिट बैठ रहा हो तो वो वाला आप स्प्रे करते रहें, पर उसके साथ पोटास भी मिलाते रहे। पोटास उत्पादन का सबसे बड़ा अर्थ है। और ड्रिप वाले जो है वही चलाते रहें, मल्चिंग वाले मैं उनके नहीं बोल रहा हूँ कि उनके मैं फार्म देखूँगा कि कौन से फार्म आप लाइक शेयर करें तो मेरे को पता चलेगा कि आप कितना चाहते हैं कि इस पर वीडियो बनाया जाए, नहीं तो फिर लगता है कि यार समय बर्बाद होता है कि वीडियो बनाए कि नहीं बनाए। तो आप इसको लाइक शेयर करें तो पता चले कि आपको इस पर वीडियो चाहिए कि नहीं खाद पे, और मल्चिंग वाले चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, वो शेयर करें इसको, और मुझे उससे उत्साह मिलेगा और मैं फिर उस पर स्टडी करके उसका वीडियो बनाऊंगा कि कौन सा खाद डलेगा आपका, कौन सा फार्म डलेगा। आज तक आप सही डाल रहे थे, गलत डाल रहे थे, फिर मैं उसकी स्टडी करके आपको दे दूँगा। क्योंकि ये नहीं कि आपका 12 61 0 0 50 डालोगे तो पोटास तो ऐसे भी है 50, और उसका फार्म कौन सा है मैं देखूंगा, उसकी स्टडी करूंगा कि रूप होता है अमोनियम, जैसे नाइट्रेट यूरिया हुआ तो नाइट्रेट, नाइट्राइट, नाइट्रो अमोनिया, तो इस तरह के फार्म होते हैं। तो पौधा किस में अपटेक करता है, क्यों उम्र साइल है तो उसमें हमको इसी प्रकार से देना पड़ेगा, डायरेक्ट अपटेक हो जाए। तो आप इनकी चिंता न करें मल्चिंग वालों से, और जिनकी मल्चिंग नहीं है वो कैसे भी खाद आप चलाते रहें, ठीक है। आपके जो मार्केट मिलते हैं इनको ही घुल के और फिल्टर के पहले से चलाते रहें, ठीक है। कोई ड्रिप में चोक नहीं होती, और बाकी वैसे मैंने घोल के ना वो करते रहें तो आपका पैसा भी बचेगा और उत्पादन भी अच्छा उठाएंगे, उनसे ज़्यादा उठाएंगे कि उनसे ज़्यादा खाद चलाते रहेंगे, बार बार चलाते रहें और गोबर खाद करते रहें तो आप उससे ज़्यादा खाद चला पाएंगे। तो उनकी क्षमता नहीं होगी इतना पैसा इम्पोर्टेंट, क्योंकि वो 10-15 गुना ज़्यादा महंगा रहता है। आप 15 गुना के आप उससे 15 गुना एक तो पैसा बचा लोगे, 10 रुपये का 20 रुपये ही आपको खर्च करना है और उससे उत्पादन ज़्यादा उठा जाएंगे, ठीक है ना। तो बस इतनी छोटी जानकारी थी ये रूपों के बारे में। फिर मिलते हैं, जय हिंद साथियों। फिर।